एक वीक की मलाई में एक किलो शुद्ध desi ghee और एक किलो मट्ठा और मावा, जो कि हम किसी भी मिठाई में यूज़ कर सकते हैं। जब भी हम बाहर से घी लेते हैं तो वो बिल्कुल भी शुद्ध नहीं होता, लेकिन जब हम घर पे घी निकालते हैं तो बिल्कुल प्योर होता है। और एक हफ्ते की मलाई में हम एक किलो घी निकालेंगे आज बिल्कुल नए तरीके से। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और एक लाइक करना ना भूलिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने देखिए वन वीक की जो मलाई थी वो कलेक्ट कर ली है। आप किसी भी टाइट कंटेनर में इसको कलेक्ट कर सकते हैं और इससे आप फ्रीज़र में ही फ्रीज़ कीजिए, इससे आपकी मलाई ख़राब नहीं होती। और आप देख सकते हैं मलाई कितनी फ्रेश दिख रही है। तो अब यहाँ पर हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे। मिक्सी का जार लेके हम जो मलाई हमने निकाली है वो हम इसमें डालेंगे। ये बहुत आसान तरीका है मलाई से घी निकालने का, और इसे निकालने में मात्र आपको 30 सेकंड का टाइम लगता है। मैं गारंटी देती हूँ 30 सेकंड से ज़्यादा का टाइम बिल्कुल नहीं लगता, क्योंकि आजकल सर्दियों का मौसम है तो आप नॉर्मल पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन आप जब भी इस मेथड से गर्मियों में घी निकालें तो आप इसमें एक दो आइस के टुकड़े डाल सकते हैं या फिर एकदम ठंडा पानी डालकर ही इस टेक्निक से घी को निकालिए। तो देखिए मैंने एक से दो बारी मिक्सी चलाई है और हमारा जो घी है वो सेपरेट हो गया है और जो मट्ठा है, बटर मिल्क है, वो भी अलग हो गया है। तो देखिए कितना आसान तरीका है इससे घी निकालने का, और इससे आपको बहुत ही कम मेहनत लगती है और बहुत कम मेहनत में हमारा ढेर सारा घी बन के रेडी हो जाता है। तो देखिए मैंने इसमें बहुत ही कम पानी डाला है। आपको ठंडे पानी का इस्तेमाल करना है गर्मियों में, लेकिन सर्दियों में पानी का जो टेम्परेचर होता है वो नॉर्मली काफ़ी ठंडा होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर नॉर्मली पानी डाला था जो कि एक कप था। अब इस मक्खन को हम निकाल लेंगे। निकाल के हम इसे एक जगह कलेक्ट करते रहेंगे, क्योंकि मलाई की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है तो एक बार में नहीं निकल पाएगा सारा का सारा। इसे हम दो से तीन बार में मिक्सी में डाल के चलाएंगे और हमारा जो सारा मलाई है वो मक्खन में तब्दील हो जाएगा। तो देखिए मैंने निकाल लिया है। अब निकालने के बाद हम ये जो मट्ठा बचा हुआ है इससे हम एक कंटेनर में रखते रहेंगे। जितना भी एक्सेस वाटर इसका निकलता रहेगा हम इसमें रखते रहेंगे। इसी तरह देखिए मैंने बची हुई सारी मलाई इसमें डाल दी है और डाल के इसमें पानी भी डाल देते हैं। तो पानी मैंने हाफ कप फिर से डाल दिया है और डाल के फिर से एक बार हम मिक्सी को चलाएंगे। और देखिए बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स, आप इस तरीके से मक्खन निकालिए, बहुत ही आसान है। और आप इस मक्खन को नॉर्मली भी खा सकते हैं रोटी या ब्रेड के साथ, या फिर आप इससे घी निकालें, जो चाहें आपकी जो पसंद हो आप इसे कर सकते हैं। तो देखिए सारा का सारा हमारा मक्खन निकल गया है। अब जो हमारा छाछ निकला था वो हम देखिए ट्रांसफ़र कर देते हैं एक बर्तन में। अब आप देख सकते हैं कितना सारा हमारा जो छाछ है वो निकला है और ये बिल्कुल भी खट्टा नहीं होता है, क्योंकि हमने जो मलाई है वो फ्रीज़ में फ्रीज़र में रखी थी इस वजह से। और देखिए सारा का सारा जो मक्खन है वो हमने एक इस तरह के वेसल में रख लिया है। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो हमारा मक्खन निकला है इसे हम ठंडे पानी में डालेंगे और डाल के इसे हम क्लीन कर लेंगे अच्छे से। दोस्तों अगर आपको अब तक मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो यहाँ पर रुक कर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। देखिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया जिसमें मैंने पानी डाल लिया है और पानी डाल के अब हम इस मक्खन को अच्छे से वॉश करेंगे। अगर आपको मक्खन बनाना है तो आप इस स्टेप को फॉलो करके और किसी भी कंटेनर में इसे फ्रीज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा सॉल्ट डालकर आपका जो मक्खन है वो रेडी हो जाएगा। लेकिन हम इस मक्खन से आज घी बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए गैस पे मैंने एक बर्तन चढ़ा लिया जिसमें हमने सारा मक्खन ट्रांसफ़र कर दिया है और अब हम इसे पकाएंगे। इस मक्खन से हम घी निकालेंगे। तो आप जब भी घी निकालें आप इसमें दो से तीन ड्रॉप, बहुत ज़्यादा नहीं, मुझे बस दो से तीन ड्रॉप ही नींबू की ऐड कीजिए। इससे हमारा जो घी है उसमें बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है, सारी स्मेल ख़त्म हो जाती है और हमारा जो घी है वो बिल्कुल क्लीन निकलता है। तो आप इस स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको फ़र्क दिखेगा। और आज हम जो ये घी निकाल रहे हैं हम इसमें किसी भी आटे का यूज़ नहीं करेंगे और बहुत ही आसानी से बहुत ही बेहतरीन शुद्ध घी निकाल के रेडी करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहले मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है ताकि जो हमारा घी है वो नीचे से लगी नहीं। आपको इसे चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर पर, जिससे हमारा घी नीचे तले में चिपकेगा नहीं। देखिए हमारा घी मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। मैंने यहाँ पर एक वीक की मलाई कलेक्ट की है और हमारा जो मक्खन है वो ढेर सारा निकला है। तो आप इस तरीके से कभी भी घी निकालेंगे आपका घी बहुत सारा निकलेगा। मैं हमेशा आप लोगों को घर पे ही घी निकालना रिकमेंड करूँगी क्योंकि घर का घी बहुत ही ज़्यादा शुद्ध होता है, क्योंकि बाहर की चीज़ों में काफ़ी मिलावट होती है और जब हम घी ऐसी चीज़ अपनी डाइट में यूज़ करते हैं ना तो उसमें मिलावट बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। इसलिए आप इस तरह से घर पर घी निकालिए। दूध तो सभी के घर में आता है और आप आसानी से अपने घर की मलाई को कलेक्ट कर सकते हैं और ढेर सारा घी निकाल सकते हैं। आप बच्चों को इस घी को दीजिए और मक्खन को दीजिए, उनके लिए बहुत ही हेल्दी होता है। और देखिए यहाँ हम लो टू मीडियम फ्लेम पर घी को पका रहे हैं और आप देख सकते हैं हमारा जो मावा है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में निकलेगा। जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप इस स्टेप को फॉलो करके घी निकालते हैं तो आपका मावा भी बहुत कम निकलता है। जब मावा कम निकलता है तो घी की क्वांटिटी अपने आप ही बढ़ जाती है। तो देखिए अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे किसी भी ग्लास के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो घी है वो ठंडा हो चुका है। आप ठंडा करके ही घी को किसी भी बर्तन में स्टोर कीजिए। यहाँ पर मैं कांच के कंटेनर में इसे स्टोर कर रही हूँ और ये हमारा आराम से चलेगा, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो देखिए घी कितना क्लीन और क्लियर दिख रहा है।
ऐसे ही घी आप भी निकाल सकते हैं इस स्टेप को फॉलो करके। तो ज़रूर से ज़रूर इस सर्दी आप इस स्टेप को फॉलो कीजिएगा और इस तरह से आप जब घी निकालेंगे तो काफ़ी सारी क्वांटिटी में निकलेगा। और आप देख सकते हैं हमारा जो मावा है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में निकला है और बटर मिल्क की क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।